नमस्ते एंड welcome friends. Festival नई उमंग और जोश लेकर आते हैं हमारी ज़िंदगी को खुशहाल करने के लिए। लेकिन कभी-कभी हम इतना थक जाते हैं और काम का बोझ बहुत रहता है। तैयारी ना होने पर हम स्ट्रेस लेने लग जाते हैं। इन्हीं सबसे छुटकारा पाने के लिए मैं यहाँ पे कुछ hacks शेयर कर रही हूँ जो काफ़ी हद तक आपको तैयारी कंप्लीट करने में हेल्प करेंगे। फेस्टिवल्स हैं तो अब घर को सजाना ही पड़ेगा, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर कॉर्नर आप दुल्हन की तरह सजाएं। उस प्लेस को आप थोड़ा बेटर बना दीजिए। जैसे यहाँ पे मेरे हॉट पॉट के स्टैंड रखे थे और ये सिलबट्टा रखा था जिसमें मैं पनीर बनाते समय उसे दबाती हूँ। तो ये बहुत और लग रहा था, ये मेरा किचन का काउंटर टॉप है, तो इसको मैंने एक ऑर्गेनाइजर्स में रख दिया। नाउ ये जो सिलबट्टा है उसे बार-बार जब मैं प्लेटफॉर्म में रखती थी तो उसे स्क्रैच आता था, तो उसको मैंने एक नैपकिन बिछा के उसके ऊपर रख दिया। एक और बेटर ऑप्शन है कि आप सब कुछ ये उसी नैपकिन के ऊपर रखिए और सिलबट्टे को उसके पीछे डाल दीजिए, बस प्लेस ऑर्गेनाइज हो गया। इसी तरह अगर आप ये फ़ोन देखें, लैंडलाइन फ़ोन, आज के ज़माने में तो उतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन मेरे घर में है तो है। अब क्या है कि इसके वायर्स बहुत फैले फैले रहते थे, तो सेम वैसा ही ऑर्गेनाइज़र एक मैंने और लिया, एक्चुअली मैंने चार पांच बनाए हैं, और वायर को इसके पीछे डाल दिया। फ़ोन का कलर और ऑर्गेनाइज़र का कलर एक जैसे है। मैंने इसको टिल्टेड रखा है तो दूर से ही पता चल जाता है कि किसका कॉल है। वेइंग मशीन, मैं इसको अपने टीवी यूनिट के ऊपर रखती थी और जब भी इसको रखती थी तो इसमें स्क्रैच पड़ जाते थे। नाउ उसके लिए मैंने एक ये थर्मोकोल लिया है, ये मेरी क्लॉक के साथ आया था, उसको मैंने उल्टा करके रखा और उस पे वेइंग मशीन रखती हूँ। वेइंग मशीन भी सरफेस से हिट नहीं होती तो सेफ है और मेरा सरफेस भी स्क्रैच फ्री, फ्री है। इस तरह से बेटर ऑप्शन है। कंजूस का मतलब मैं ये बिल्कुल नहीं करूँगी कि आप खर्चा मत कीजिए, लेकिन जहां आप पैसे बचा सकते हैं तो बिल्कुल बचाइए। जैसे कि ये पुरानी कैंडल्स जो होती हैं, इवन बर्थडे की जो कैंडल होती हैं, इनका वैक्स बचा रहता है और हम इनको क्या करते हैं, थ्रो कर देते हैं। तो उससे मैं आज एक कैंडल बहुत सुंदर सा बनाने वाली हूँ। जो भी आपके पास वैक्स हैं, कैंडल्स पुरानी हैं, उनको ले लीजिए और उनको धीमी आंच पे गर्म करिए जिससे वो मेल्ट हो जाएंगे। अपने साथ एक कपड़ा और पकड़ने के लिए ज़रूर रखिए क्योंकि वो गर्म रहेगा। नाउ अब आप इसको धीरे-धीरे एक लकड़ी के स्टिक से चलाना शुरू कीजिए, उसका जो भी कचरा है वो नीचे चला जाएगा।
एक ग्लास पे एक बत्ती रखिए, मतलब विक, और उसको एक स्टिक से हैंग कर दीजिए। पूरा वैक्स उसी में पलट दीजिए। अगर आपको कलर डालना है तो आप क्रेयॉन्स डाल सकते हैं। इसको ठंडा होने के बाद बस वो स्टिक निकालिए और उसकी एक्स्ट्रा विक कट कर दीजिए। एक ब्यूटीफुल सी कैंडल तैयार हो गई। मैंने इसको ग्लास पे बनाया है, आप चाहें तो उसको निकाल भी सकते हैं, बस थोड़ा गर्म पानी में उसको रख दीजिए। ये कैंडल्स बहुत महंगे आते हैं। इस तरह से ये आपने कैंडल घर पे बनाया और उसको आप किसी भी इस तरह के स्टैंड में रख दीजिए। इनको आप ड्राई फ्रूट के साथ डेकोरेट कीजिए। आप टी टेबल पे इसको रखिए या डाइनिंग टेबल पे। फेस्टिव सीजन के लिए परफेक्ट लुक देगा। आप ही देख सकते हैं। अगर आपको विक थोड़ा कम चाहिए, कम बत्ती चाहिए तो विक थोड़ा पतला रखिए। festival की तैयारी में हम इतने बिजी हो जाते हैं कि festival के बाद की चीज़ों को हम भूल जाते हैं। बच्चों की छुट्टियां लग गई हैं तो आप उनके स्कूल बैग खाली करके इवन टिफिन बॉक्स हस्बैंड का या बच्चे का एक बार वॉश ज़रूर कर लीजिए। ऐसा ना हो कि स्कूल खुल जाएं और हम धोएं और वो सूखे ही नहीं। ID card, uniform, school belt सब उनकी जगह पे रख दीजिए, क्योंकि इनका अगले दस दिन तक कोई काम आने वाला नहीं है और छुट्टियों के बाद जब ज़रूरत पड़ेगी तो मिलेगा ही नहीं। जो भी हॉलीडे होमवर्क है या नोटिस है उनको ज़रूर कंप्लीट करवाइए। इतने सालों में आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी कि सेलिब्रेशन के बाद रात में हम इतना थक जाते हैं कि कपड़े चेंज करके हम बेड पे फेंक देते हैं और मतलब बहुत गुस्सा भी आता है, कपड़े एक दूसरे में इंटैंगल होते हैं। तो आप पहले ही इस तरह के बैग रेडी रखिए। शाम को जब आपको चेंज करना हो तो आप उनको फोल्ड कीजिए या मत कीजिए, लेकिन एक बैग में इस तरह से भर दीजिए तो वो एक दूसरे के साथ इंटैंगल नहीं होंगे। तो मैंने थ्री बैग्स ऑलरेडी रख लिए हैं। festival के बाद जब हमें चेंज करना होगा तो हम इनको इन बैग में भर के साइड चेयर में रख देंगे या कहीं भी आप इनको रख दीजिए। इस तरह से आपको बेड खाली मिल जाएगा आराम करने के लिए। festival में आप कितना भी श्रृंगार कर लीजिए, एंड में लगता है कि थोड़ा सा और। उसी का एक मेरे पास आइडिया ये है कि आपके पास इस तरह से अगर कोई चेन है, एक्चुअली ये कमर बंद था जिसकी चेन बीच से टूट गई, ये इसमें स्टोन्स लगे हुए हैं और एकदम न्यू है तो शाइन भी अच्छी है। तो इसको मैंने इस बार सोचा कि मैं इसको माथे की बिंदिया या टीका बनाऊंगी, तो या फिर आप इसको गले में भी अपने हार के साथ पहन सकते हैं चेन की तरह। या इवन दूसरा आइडिया है कि आप इसको अपने पैर में एंकलेट की तरह भी पहन सकते हैं। दीपावली में हमें बहुत सारे दिया की ज़रूरत होती है, तो आप मिट्टी के ऐसे सिंपल प्लेन दिया लाइए, उनको अपनी मनपसंद पेंट कर लीजिए, जैसे मैंने ये दो तीन वैरायटी में पेंट किया है।
दिया की रंगोलीज भी मार्केट में मिलती है, लेकिन उसकी प्राइस फोर टाइम्स होती है। तो आप इस तरह से दिया पेंट करके उनको एक प्रॉपर शेप में एक कार्डबोर्ड के ऊपर रखिए, जैसे मैंने ये थर्मोकोल के ऊपर रखा है। कौन सा design करना है, कौन सा कलर कॉम्बिनेशन करना है, आप अपने घर के थीम के अकॉर्डिंग डिसाइड कर लीजिए। इस तरह से एक पैटर्न, दूसरा पैटर्न, कितने भी पैटर्न में आप बना सकते हैं। इनके ऊपर आप तेल वाले दियाज ना लगाएं क्योंकि पेंट खराब होगा, तो इस तरह के वैक्स के दियाज यूज कीजिए। ये काफ़ी देर तक चलते, ऑलमोस्ट फोर टू फाइव आवर। मैंने अपना खुद ही एक्सपीरियंस किया है ये। इसी तरह आप इसको कहीं भी उठा के रख सकते हैं, डोर के पास, बालकनी में या हॉल में, क्योंकि ये कार्डबोर्ड के ऊपर है तो इसको हैंडल करना बहुत इजी है। तो ये मेरा एक्चुअली सबसे अच्छा हैक है, आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जैसे मैंने एक दूसरा पैटर्न भी ये ट्राई किया है जो एक प्लांट के शेप में है, मतलब ऑल्टरनेट लीफ की तरह, और एक सामने मेन दिया रख दिया है। आप दिया को कैसे डेकोरेट करते हैं मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मुझे ये नहीं आता, मुझे वो नहीं आता, इतने सालों से हमने बहाने बना लिए कि मुझे रंगोली ड्रॉ करना नहीं आता, मुझे पेंटिंग नहीं आता। अब बहाने छोड़ देते हैं, है ना? मुझे भी रंगोली बनाना नहीं आता था। मैं जब कॉलेज में थी तो मैंने एक फ्रेंड को देखते देखते कुछ हैंड मूव करना सीख लिया, कलर कॉम्बिनेशन वगैरह। अभी भी कुछ लेट नहीं हुआ है, आप YouTube की हेल्प से बेसिक design, बेसिक टूल्स की हेल्प से कर सकते हैं। जैसे मैंने फेविकोल की बॉटल से, बैंगल की हेल्प से, स्पून से अलग-अलग design देने की कोशिश की है। बस कलर कॉम्बिनेशन एक बार ज़रूर पेपर पे स्केच पेन से ट्राई कर लीजिएगा। जैसे मैंने यहाँ ब्लू, वाइट और ऑरेंज ट्राई किया है। इन होल्स में मैं ऑरेंज डाल का कलर यूज़ करने वाली हूँ। उसको अगर आप फेविकोल के कैप से ही फ्लैट कर देंगे तो एग्जैक्ट राउंड शेप आ जाएगा। ग्रीन कलर से मैंने उसको ज्वाइन किया है। इस तरह से आप ये बॉर्डर अपने मेन एंट्रेंस पे, पूजा के पास कहीं भी आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने कुछ शॉर्ट्स वीडियो भी डाले हैं अपने चैनल पे बेसिक बॉर्डर design के। आपको क्या करना है टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ लास्ट में मैं आपके साथ एक थॉट शेयर करना चाहती हूँ।
अगर कोई चीज़ नहीं आती तो हम ट्राई करेंगे। फेल हो गए, कोई बात नहीं, फिर से ट्राई करेंगे। गिर गए, फिर से उठेंगे और तब तक उठेंगे जब तक कि उस काम में हमें सक्सेस ना मिल जाए। हार मानने के हजार बहाने हैं, लेकिन सक्सेस का सिर्फ एक मोटो है, करना है तो करना है। ये मेरी जिद है और जिद बहुत अच्छी चीज़ है अगर वो अच्छे काम के लिए की जाए। तो चलिए आज हम एक जिद पकड़ते हैं कि मुझे मेरे बेटे को आज से रेगुलरली पढ़ाना है तो पढ़ाना है। मुझे टाइम पे खाना बनाना है तो बनाना है। मुझे कुछ अर्न करना है तो करना है। जिद कोई भी हो। आप सभी को इस पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका दिन मंगलमय हो।